रास्तिय शैक्षिक अनुसंधानेवं प्रशिक्षन परिशत के केमरी शैक्षिक प्राउट द्यूग की संस्थान द्वारा निर्मित प्रसुथै कक्षा एक के छात्रों के लिए कारिक्रम शेहर की सेर राजकुमारी प्रसाद द्वारा लिखित इस आलेख को प्रसुथ कर रही हैं धृती चौथ्री बच्चो एक था पता है कौन हाँ और एक था पता है कौन हाँ गधे का नाम था भोलू और कुट्टे का नाम था खैरू कुट्टे और गधे में बहुत पक्की दोस्ती थी एक दिन वे आपस में बाते कर रहे थे सुनोगे तुम भी इनकी बातचीत लो सुनो खेरू मैं तो बहुत परेशान हो गया हूँ रोज धेरों माल लाद कर बाजार जाओं और फिर लोटाओं यही काओं का छोटा सा बाजार है यही खेतों में से जाने वाले कच्चे रास्ते हैं यहां काम करते करते मैं तो उब गया हूँ और खेरू इतना काम करने पर भी मालिक मेरी पिचाई करता है पर भोलू हम और कर भी क्या सकते हैं मालिक को छोड़ कर जा भी तो नहीं सकते यह मालिक काम तो हम से पूरा लेता है पर खाने को इतना कम देता है कि पेट भी नहीं भरता मेरा मालिक मुझे कल कच्चे रास्तों से लाया बै खेरू वर्षा होके चुकी थी इसलिए सारे कच्चे रास्ते पर कीचड हो गया था इचड और गीली मिट्टी में मेरे पाओं धर धर जाते थे मैंने तो सुचा है कि यहां से भाग कर शहर चला जाओं वहां पक्के रास्ते है मैंने सुना है शहर की बात ही कुछ और है हां सुना तो मैंने भी है गाओं में तो कच्चे रास्ते हैं तेडी मेरी पक डंडिया है जिन पर चल चल कर हम तंग आ गए हैं शहर में खूब लंबी चौड़ी सड़के हैं कोलतार की पक्की सड़कें जिन पर मोटर गाड़ी फर फर दोड़ती है मैंने तो कभी ना मोटर गाड़ी देखी ना रेल और ना आवाई जहाज देखा चलो मैं भी तुम्हारे साथ चलता हूँ शहर में खूब गूमेंगे और तमाशा देखेंगे बड़ा मज़ा आएगा बच्चो अब खेरू कुट्ता और भोलू गधा शहर के ओर चल दिये पता है वे क्या गाते हुए जा रहे थे सुनो जाते हैं भई जाते हैं पगडंडी से जाते हैं जाते हैं बई जाते हैं जाते हैं जाते हैं मैं हूँ खेरू मैं हू फोलू जाते हैं बैजाते हैं पक्डंडी से जाते हैं पक्डंडी जो कच्की है पक्डंडी जो सक्री है रास्ते में छेरू कुट्टा और भोलू गधे को तल तल मेंड़त मिला मेरा नाम है चितपोरा जय जय राव जय जय राव भैया जरा बताओ तास ले तुम बड़े ठाट से बड़ी शांच से जाते है भै जाते है पकडंडी से जाते है पकडंडी जो कच्ची है पकडंडी जो सक्री है शक्री मतलब पथली है पथली मतलब शक्री है जाओं छोड़ कर जाते हैं पकडंडी से जाते हैं शेहर की सेहर को जाते हैं, जाते हैं, बही जाते हैं मुझे मिसात ले लो, खेरो भेया, बोलो भेया, मैं में साथ चलूगा सेहर देखना है मुझे को भी, मैं भी साथ चलूगा सोच लो तिटकूरा, तुम हो इतने छोटे, शेहर में बहुत बड़े हैं काम पहुचते पहुचते हो जाएगी शाम हाँ, भै टिटकूराम, सोच लो वहाँ पर होंगी पक्की सडकें, जिन पर चलती मोटर गाड़ियां तुम हो इतने छोटे, कहीं खोना जाओ मैं खेरो भैया, बोलो भैया, मैं हूँ तुमारा छोटा भैया, मुझे भी साथ लेलो, चलो, मैं भी सहर की सहर करूगा अच्छा, तो चलो, तुम भी चलो जाते हैं भै जाते हैं, पगडंडी से जाते हैं जाते हैं भै जाते हैं, पगडंडी से जाते हैं पगडंडी जो पच्की है, पगडंडी जो सक्री है, सक्री मतलब पत्री है, पत्री मतलब सक्री है मैं हूँ खेरू, मैं हूँ भोलू, मैं हूँ तट्टू राम हम तीनों हैं फक्ते दो, आओ हात मिलाएं, गाते गाते जाएं पगडंजी से जाएं, जाते हैं भै जाते हैं चोड़ी चोड़ी सरत कहा, अरे बता हुआ है शेहर जहां पठा हुआ है यह जाते हैं भै जाते हैं, पगडंजी पर जाते हैं खैरू भोला और तिट कुराम गाते हैं, हसते चल दिये शहर की तरफ गाओं की कच्ची, पतली, सकरी पगडंडी पार करके, वो सड़क के किनारे पहुचें खुब चाड़ी, पक्की, दूर तक लंबी सड़क को देखकर, तीनों बहुत खुश हुएं और बोले वाह, कितनी चौड़ी है ये सड़क वाह, कितनी पक्की है ये सड़क तर, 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 वाह, कितनी लंबी है ये सड़क और इतनी चौड़ी है कि तीनों मिलकर एक साथ इस सड़क पर आसानी से चल सकते है शेहर की सड़क तो पक्की है बारिश में भी यहां कच्की पक्डंडी की तरह की चल में पैर नहीं धसेंगे और बच्चो भोलू, खेरू और टिट कुराम उस लंबी, चौड़ी, पक्की सड़क पर चलते गए, चलते गए झाल झाल झाल